नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है, जिसका नाम है buy sell signal software. तो अगर आप शेयर मार्केट में काम करते हैं और लॉस से परेशान हैं या फिर आप जितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना रिटर्न आपको नहीं मिल रहा है, तो थोड़ा सा टाइम निकाल के मेरा वीडियो को देख लीजिए, शायद ही आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है। देखिए, आज को मैं एक लाइव वीडियो बना रहा हूँ Nifty फ्यूचर का ऊपर बेस करके, जहाँ पर मैं लास्ट एक हफ्ता का परफॉर्मेंस आपको दिखाने जा रहा हूँ। लास्ट वन वीक में हम लोग का Nifty फ्यूचर में मेरा सॉफ्टवेयर कैसे परफॉर्मेंस किया है, उसी का एक आउटपुट मैं आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले सॉफ्टवेयर के बारे में बता देता हूँ। जनरली सॉफ्टवेयर का काम होता है ये मार्केट का बायर्स एंड सेलर्स को फिल्टर करता है एंड ट्रेंड का ऊपर डिपेंड करके ऑटोमेटिकली सिग्नल देता है, जो कहाँ पर बाय करना है, कहाँ पर सेल करना है, एग्जिट कब करना है, ईच एंड एवरीथिंग। अब मेन जो चीज़ होता है, कॉल तो बहुत सारा बनता है, जैसा हम लोग देखते हैं कुछ कॉल अचीव होता है, मार्केट में ऐसा बहुत सारा कॉल होता है जो अचीव नहीं कर पाता है। तो कॉल आइडेंटिफिकेशन इस मार्केट के लिए सबसे चैलेंजिंग मैटर होता है, जो कौन सा कॉल में मुझे ट्रेड करना चाहिए, किसमें ट्रेड नहीं करना चाहिए। तो आइए सबसे बिगिनिंग में देखते हैं। यहाँ पर ये जो ब्लू कलर का एरो दिखाई दे रहा है, ये आपका बाय का कॉल है। ये बाय का कॉल नीचे आपका डेट देख सकते हैं, चौदह तारीख को आया था, फोर्टीन जून को। तो जब भी कोई सिग्नल बनेगा ऑटोमेटिकली स्क्रीन के ऊपर पॉपअप आ जाएगा। अब देखना ये है जो ये बाय का कॉल कितना जेन्युइन था, मुझे ट्रेड करना था या नहीं करना था। तो यहाँ पर जस्ट दो कंडीशन को आपको देखना है। मिडिल में आपको एक लाइन दिखाई दे रहा है जो पहले रेड था, उसके बाद वो ग्रीन में कन्वर्ट हो गया, तो इसका ट्रेंड लाइन है। बाय का कॉल में इस लाइन का कलर को ऑब्वियसली ग्रीन होना चाहिए और मिडिल में आपको कुछ वायलेट टाइप का कैंडल दिखाई देगा। This is called trend candle. Violet means buying trend candle. तो जब भी कोई बाय का कॉल बनेगा, ये दो कंडीशन को आपको मैच करना है। अगर मिडिल का लाइन का कलर ग्रीन है और कैंडल का पैटर्न वायलेट है, तभी जाके बाय का कॉल पे आप ट्रेड कर सकते हैं, अदर is not. तो देखिए ये चौदह तारीख का बाय का कॉल था, पंद्रह तारीख को वही कॉल कंटिन्यू किया। अंत में जाके यहाँ पर पंद्रह तारीख का अगर आप एकदम लास्ट में जाके मार्केट ख़त्म होने का टाइम ये लाइन ग्रीन से रेड में चेंज हो गया था, मतलब यहाँ पर बाइंग ट्रेंड ख़त्म हो गया था। आप सोलह तारीख देखिए यहाँ पर फर्स्ट सेल का कॉल बना। सेल का कॉल में भी जस्ट वही कंडीशन को देखना है, जो मिडिल का लाइन का कलर रेड है या नहीं, मिडिल का कैंडल का कलर रेड है या नहीं। तो एक भी कॉल एक परफेक्ट कॉल था, तो आप यहाँ पर भी ट्रेड ले सकते थे। सोलह तारीख को कंटिन्यू किया। सत्रह तारीख देखिए जो डे व्हाइट कलर का वर्टिकली लाइन दिखाई दे रहा है, ये आपका डे सेपरेटर लाइन है। सत्रह तारीख मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ था, थोड़ा सा गैप डाउन हुआ था और गैप डाउन के लिए फर्स्ट हाफ में मार्केट ऊपर की तरफ जाने का कोशिश किया। तो इस टाइप का सिचुएशन में बंदा फंस जाता है, जो लगता है जो मार्केट ऊपर चला जाएगा, मगर मिडिल का जो लाइन है वो टोटली रेड होके नीचे का तरफ ही आ रहा था। इसका मतलब है भले ही ये मार्केट ऊपर जाने का कोशिश करे, मगर ट्रेंड आपका सेलिंग के लिए ही है। तो अल्टीमेट मार्केट घुमाया और नीचे का तरफ लाके खड़ा कर दिया। सत्रह तारीख को भी सेलिंग कंटिन्यू किया, अठारह तारीख को भी सेलिंग को कंटिन्यू किया। अठारह तारीख आके यहाँ पर लाइन चेंज हुआ और उसका बाद बाय का भी कॉल बन गया।
अब ये अठारह तारीख का बाय का कॉल इक्कीस तारीख मतलब मंडे को यहाँ पर मार्केट ओपन हुआ, उसके बाद ये लाइन को फॉलो करना है। देखिए यहाँ पर एक सेल का कॉल बना। अभी जो सेल का कॉल है मुझे दिखाई दे रहा है मिडिल का जो लाइन है वो ग्रीन है, मतलब ये सेल का कॉल आपके लिए हो जाएगा फॉल्स कॉल। मेरा इस इंडिकेटर में एक चीज़ यहाँ पर आपको पता चल गया, जो मेरा सिग्नल रिपेंड नहीं होता, एक बार सिग्नल आ गया भले ही वो स्टॉप लॉस हो जाए रिवर्स हो जाए, मगर सिग्नल एक बार आने के बाद वहाँ से रिपेंड होके जाएगा नहीं। तो अल्टीमेट देखिए 21 तारीख को भी मार्केट कंटिन्यू किया, बाईस इक्कीस तारीख को भी कंटिन्यू किया, बाईस तारीख को देखिए मार्केट यहाँ पर ओपन हुआ और बाईस तारीख को ही ये लाइन ग्रीन से रेड में चेंज होके सेलिंग का कॉल दे दिया था। और आज को तेईस तारीख है, आज को देखिए कंटिन्यू कर रहा है अभी भी मार्केट में टोटली जो ट्रेंड है सेलिंग के लिए। तो इस सॉफ्टवेयर में जस्ट आपको सिग्नल देखना है देखना है और उसका साथ साथ मिडिल का जो लाइन और कैंडल पैटर्न है उसको फॉलो करना है, दैट्स इट. तो ये बहुत ही simple trend reversal based theory है जो आपको काफ़ी हद तक हेल्प करेगा ट्रेडिंग करने के लिए। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगेगा ऑब्वियसली लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस मार्केट रिलेटेड अगर आपको मेरा और भी बहुत सारा वीडियो देखना है या मुझसे कांटेक्ट करना है तो वीडियो का नीचे मेरा डिस्क्रिप्शन में मेरा डिटेल्स दिया हुआ है, आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज भी डाल सकते हैं। Thank you, thank you so much, good bye.